प्यारे बच्चों, हाइपर कंजुगेशन पे ये हमारा दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हम देख चुके कि हाइपर कंजुगेशन कहाँ होगा, कैसे होगा, ठीक। अगर हम एक वर्ड में कहें हाइपर कंजुगेशन को तो no bond, no bond, no bond resonance, no bond R E S O N A N C E, no bond resonance को ही हाइपर कंजुगेशन कहा जाता है, ठीक। <clears throat> हाइपर कंजुगेशन में क्या होता है, जो हम देखते थे कि सिग्मा इलेक्ट्रॉन का कन्वर्जन पाई इलेक्ट्रॉन में होता है, sigma bond converts into pi bond, ठीक। यानी कंजुगेशन ना होते हुए भी कंजुगेशन दिखाया। फिर हम उसमें देखे कि हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर या किसके डिपेंड कर रहा था, अल्फा हाइड्रोजन। अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है तो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ज्यादा होंगे और स्टेबिलिटी भी क्या होगी, बढ़ेगी। हम्म, यानी stability, higher the number of hyperconjugative structure great is the stability. और हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर किस पर डिपेंड करता है, अल्फा हाइड्रोजन पर। इतनी बातें हम देख चुके। उसके बाद हमने स्टेबिलिटी उसमें देखा कि C double bond C, C double bond C, C double bond C, C double bond C और सी डबल बॉन्ड सी। इसमें हमने एक तरफ कार्बन लगाया, इसमें दो तरफ कार्बन लगाया, इसमें इधर इधर कार्बन लगाए और एक और कार्बन जोड़ दिए, इसमें दोनों साइड में दो दो कार्बन जोड़ दिए, तो अल्फा हाइड्रोजन बढ़ता गया। इसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन, इसमें तीन तीन छः, यहाँ तीन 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 नौ, यहाँ तीन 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 और तीन बारह। तो इसमें हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ज्यादा थे। ये सब पिछले वीडियो में देखा जा चुका है। तो सबसे अधिक स्टेबल ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ठीक। इसका डिस्कशन पहले हो चुका है। हम देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, हाइपर कंजुगेशन पे काम करते हैं। देखिए, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, dehydration of alcohol. Dehydration, H Y D R A T I O N, dehydration of alcohol. जरा देखा जाए इसको, बहुत इंपॉर्टेंट हेडिंग है, इस बार बोर्ड में पूछा भी गया था। डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल का निर्जलीकरण। यहां डी वर्ड लगा है, डी ई डी, डी मतलब होता है removal, R E M O V E L, removal मतलब निकालना। Hydration, H Y D R A T I O N, hydro means होता है वाटर, हाइड्रो मीन्स वाटर।
वाटर का निकलना, डीहाइड्रेशन यानी वाटर का निकलना। हम कहें डी क्लोरिनेशन, क्लोरीन का निकलना, डी ब्रोमिनेशन, ब्रोमीन का निकलना, डी आयोडीनेशन, आयोडीन का निकलना, डी हाइड्रोजिनेशन, हाइड्रोजन का निकलना, डी नाइट्रोजिनेशन, नाइट्रोजन का निकलना, D carboxylation, carboxylation, L A T I N, D माने निकलना किसका? कार्बोक्सिलिक का, कार्बोक्सिलिक का निकलना डी कार्बोक्सिलेशन। बात समझ में आ रही है? तो डी कार्बोक्सिलेशन इन कार्बोक्सिलिक का निकलना। तो यहां हमारा टॉपिक है डिहाइड्रेशन। अच्छा, मान लीजिए हम कहें डी हाइड्रो क्लोरिनेशन, क्लोरिनेशन, डी माने निकलना, हाइड्रो मीन्स हाइड्रोजन, और क्लोरिनेशन मतलब क्लोरीन, हाइड्रोजन और क्लोरीन का निकलना, डीहाइड्रोक्लोरिनेशन। इस पे आते हैं। देखिए, जैसे हमने दो कार्बन ले लिया, सी सिंगल बॉन्ड सी, यहां लगा दिया हमने OH, ठीक, यहां OH लगा दिए। जब हम यहां OH लगाए और इसका रिएक्शन हम करा दिए सांद्र H two S O four की उपस्थिति में, सांद्र H two S O four, hydrogen भरिए एच एच एच, और इसमें क्या ठो दो बॉन्ड है तो दो हाइड्रोजन, ठीक। क्या होगा? सांद्र एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में रिएक्शन कराया गया। देखिए, यह अभिक्रिया टेम्परेचर डिपेंडेंट है, पहले तो ये जानिए। हम सीधे बात करते हैं 170 डिग्री सेल्सियस ताप पर। <clears throat> हुआ क्या, यहां जो H two S O four है, हम जानते हैं क्या है, एसिड है। एसिड है तो यह क्या करेगा, H plus donate करेगा। एजेंट है इस रिएक्शन में, कैटलिस्ट का काम कर रहा है। अम्ल की उपस्थिति में अल्कोहल का डिहाइड्रेशन, इसे कहते हैं dehydrating agent. H two S O four क्या है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, या डिहाइड्रेशन करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, डिहाइड्रेशन। तो जब भी अब कैसे करेगा, तो देखो यह H plus देगा, खेल चालू कर देगा। वाटर निकलने के लिए क्या चाहिए, H2O, जरा इसको तोड़ो तो H plus और OH माइनस, ठीक, यही हमारा है। अपने रिएक्शन को देखो, इस रिएक्शन में हमारे पास यहां क्या है, OH है, यह कह रहा है कि अगर हमको कहीं से H मिल जाए तो हम वाटर बना देंगे। तो यहाँ H है, अरे तो ये तो इसी का है, इसमें से तो लेगा नहीं। एक दो तीन चार, ये तो इसी के बॉन्डिंग ना है। यहां से OH माइनस निकला, तो अब यहां से OH माइनस निकलेगा तो इस कार्बन पे हो जाएगा प्लस ना, OH माइनस हाथ में आ गया। अब जब इस पर प्लस हो गया तो बगल वाले में से क्या निकलेगा, H plus. तो मान लो यहां से निकल गया क्या, H plus बगल से, यहां से H plus निकला, तो H plus निकला, ये दोनों मिलके बना लिए क्या, वाटर। जब H plus निकला तो इस कार्बन पे क्या हो जाएगा, माइनस, और ये बन गया वाटर, डिहाइड्रेशन हो गया ना। तो डिहाइड्रेशन हो गया, H2O हमारे सामने रेडी है। इसको देखो प्लस और माइनस, इस पर दो इलेक्ट्रॉन होगा जी, या दोनों ज्यादा देर तक रहेंगे नहीं, बॉन्ड बना लेंगे, तो बॉन्ड बन जाएगा एक। तो देखो कार्बन के कितने बॉन्ड हो जाएंगे अब, एक दो तीन चार, और इसका भी एक दो तीन चार, तो यही बन जाएगा। तो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल की बात करें तो यहां से H निकला और यहां से क्या निकला, OH। तो और एजेंट कौन है, सांद्र H2SO4। कौन है, सांद्र H2SO4। तो जब सांद्र H2SO4 है, ये क्या हो गया, यहां से निकला हाइड्रोजन H plus और यहां से निकला OH माइनस, तो ये हमारा हो जाएगा, इस पर H लगा है, ये H लगा है, ये क्या हो गया, double bond C H H, double bond समझ में आ रहा है, धन वाटर H2O, ये हमारा एल्कीन बन गया, डबली बॉन्डेड कंपाउंड। यही था डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। कैसे हुआ मैकेनिज्म, इसकी बात जो है हम वीडियो में करेंगे आगे, जब अल्कोहल पढ़ाएंगे तब, क्योंकि अल्कोहल चैप्टर अभी आगे है, ठीक है। अभी हम फिलहाल में hyperconjugation की तरफ फोकस करते हैं। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, C H three single bond C, इस पर हमने कर दिया ओ एच, यहां हमने कर दिया C H two single bond C H three, इस पर हाइड्रोजन लगा दे एच, ठीक। इसका डिहाइड्रेशन कराया जाए किसके प्रेजेंस में, conc H two S O four. अब conc H two S O four के प्रेजेंस में इस पर खेला जाए क्या होगा, देखो तो जरा, यहां से निकलेगा ओ एच, ये तो कंफर्म है। अब एच कहां से निकले, इस पर से निकले कि इस पर से निकले कि इस पर से, तीन तरफ हाइड्रोजन है। यहां से हाइड्रोजन निकलेगा तो डबल बॉन्ड इधर बनेगा, यहां से हाइड्रोजन निकलेगा तो डबल बॉन्ड इधर बनेगा, ठीक। और ये हाइड्रोजन, इसके तो निकलने की संभावना बहुत कम है, क्यों, इसी कार्बन से OH हो गया, इसी कार्बन से H, कठिन हो गया।
अगल बगल से निकलने की संभावना ज्यादा है। चलिए दोनों देखते हैं। मान लीजिए इसको कह दिए पाथ ए, इसको कह दिए पाथ बी ना, तो देखा जाए क्या बनता है। ये हो जाएगा सी एच टू, पहले वाले से देखें सी एच टू और ये डबल बॉन्ड, ये ओ एच भाग गया तो क्या बचा C H single bond, C H two single bond, C H three, ये बन गया। अब हम इधर से जरा बनाए तो क्या हो गया, सी एच थ्री तो ऐसे ही रहा, सिंगल बॉन्ड सी, इससे ओ एच गया, एच रह गया, सी एच, इधर क्या हो जाएगा डबल बॉन्ड हो जाएगा और ये सी एच टू नहीं रह जाएगा, एक एच निकल गया तो क्या हो जाएगा सी एच, और ये क्या हो जाएगा single bond C H three. देखिए इसे कहते हैं एलिमिनेशन रिएक्शन। कौन सा reaction? Elimination, E L I E elimination, M I N A T I O N. Elimination reaction क्या है? ठीक, एलिमिनेशन का जब वीडियो बनाएंगे तो उसमें डिटेल देंगे, अभी फिलहाल के लिए जाने कि एडिशन का उल्टा होता है एलिमिनेशन। एडिशन रिएक्शन में सब जुड़ेंगे, एलिमिनेशन में केवल निकलेगा। देखिए इसमें क्या हो रहा है, यहां से OH निकल रहा है, बगल से H निकल रहा है, तो इसे कहेंगे एलिमिनेशन रिएक्शन ना। अगर हम बात करें, मान लीजिए लिया हमने सी डबल बॉन्ड सी, इस पर एच सी एल का रिएक्शन कराया तो पाई बॉन्ड टूटेगा, एक जगह लगेगा एच, एक जगह लगेगा सी एल, तो ये हो जाएगा एडिशन रिएक्शन। क्या हो जाएगा? एडिशन रिएक्शन। सब जुड़ जाए तो एडिशन, और निकले कोई चीज जुड़े नहीं, ऐड नहीं हो तो उसे एलिमिनेशन। एडिशन का उल्टा एलिमिनेशन है। और अंदर की बात करें थोड़ा तो यह वन टू एलिमिनेशन है। कौन सा है? One two elimination, elimination Hindi में कहते हैं निराकरण अभिक्रिया। एक संबंध है दो निराकरण अभिक्रिया। ये वन टू क्यों हो गया जी? यहां से निकला OH, इस कार्बन से OH निकला तो बगल वाले से H निकल रहा है, इसलिए इसे कहेंगे वन टू। अगर दोनों एक ही कार्बन से निकलता तो कहते हैं वन is to one, एक संबंध है एक। अगर पहला यहां से निकलता और दूसरा यहां से निकलता, एक तीन, तो एक संबंध है तीन, इसे कहेंगे वन टू एलिमिनेशन, या एक और नाम है बीटा एलिमिनेशन। कौन सा? Beta, beta elimination. अगर दोनों ग्रुप एक ही कार्बन से निकलते तो उसे कहते एक संबंध है एक ना, उसे क्या कहते हैं? एक संबंध एक, वन is to one. दोनों एक ही जगह से निकलते तो one is to one elimination, या इसका नाम हो जाता है अल्फा।
यहीं से ओ OH निकलता और इसी कार्बन से एच निकलता तो उसे कहते हैं अल्फा एलिमिनेशन या एक संबंध एक एलिमिनेशन। अगर अगल बगल से निकल रहे हैं तो one is to two elimination या बीटा एलिमिनेशन। ये कौन सा एग्जाम्पल है? बीटा एलिमिनेशन का। चलो, बीटा एलिमिनेशन के रिजल्ट से हमें एल्कीन मिली। अब प्रश्न है कि कौन ज्यादा बनेगा, ये ज्यादा बनेगा कि ये ज्यादा बनेगा, विच इज मेजर प्रोडक्ट. ठीक है, यदि कोई यौगिक निराकरण अभिक्रिया दे, एलिमिनेशन रिएक्शन हो, अगर कोई कंपाउंड एलिमिनेशन रिएक्शन दे और दो तरह की एल्कीन बने, ब्यूट वन इन और ब्यूट टू इन, तो कौन मेजर प्रोडक्ट होगा? हम्म, तो जरा देखो तो हाइपर कंजुगेशन जरा पूछो, कुछ कहना चाहता है। हाइपर कंजुगेशन तुमसे कुछ कहना चाहता है, क्या कह रहा है? ये हो गया ग्रुप, इधर कार्बन अल्फा, इधर कार्बन अल्फा, कितनी अल्फा हाइड्रोजन? अल्फा हाइड्रोजन बराबर छह, तो कितने हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर? छह। इसमें आओ, इधर कोई है नहीं, इधर है अल्फा हाइड्रोजन बराबर दो, ये तो बीटा है, तो कितना हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर? दो। तो तुम जानते हो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ज्यादा होंगे तो स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। तो कौन सा स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है बोलो? ब्यूट टू इन। यह ज्यादा स्टेबल है तो यह बनेगा ज्यादा, अस्सी परसेंट यह बनेगा और यह बनेगा बीस परसेंट। ठीक, तो आता है सेटजेफ का नियम, क्या कहता है? यदि कोई यौगिक, यहीं पे एक सेटजेफ का नियम बन जाता है, कहता है कि यदि कोई यौगिक एलिमिनेशन रिएक्शन दे और दो तरह की कंपाउंड बने, दो तरह का कंपाउंड बने, तो वह कंपाउंड अधिक स्टेबल होगा जिसमें एल्किल समूह, दोनों तरफ मेथिल मेथिल है, जिसमें एल्किल समूह ज्यादा हो। इसमें एल्किल समूह ज्यादा है, इसमें देखो इधर कोई एल्किल है नहीं, केवल इधर एक दिशा में एल्किल है, चाहे वो एथिल हो चाहे मेथिल हो, उससे मतलब नहीं है एल्किल। तो कहता है सेटजेफ क्या, अगर कोई कंपाउंड एलिमिनेशन रिएक्शन दे और दो तरह की एल्कीन बने, देखो एक ये और एक ये, तो वह एल्कीन ज्यादा बनेगी जिसमें एल्किल समूह क्या हो, जिसमें एल्किल समूह अधिक हो। और इसमें एल्किल समूह एक है और इसमें एल्किल समूह क्या है, एल्किल बोल रहे हैं, एल्क माने कार्बन एल, एल्किल समूह ज्यादा हो वो अधिक बनेगा। तो यह सेटजेफ प्रोडक्ट रहा सेटजेफ के अनुसार। उसके पीछे कारण क्या था? हाइपर कंजुगेशन। तो हाइपर कंजुगेशन से हम पकड़ लेंगे कि कौन अधिक बनेगा। ठीक, एक और एग्जाम्पल देखते हैं, बात समझ आ रही है?
एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम। हम ले लें सी सिंगल बॉन्ड सी, यहाँ लगा दिए सी एल, यहाँ लगा दिए सी और यहाँ सी कर दिए। हाइड्रोजन भरो, C H three H C H two C H three. इस पर रिएक्शन करा दे हम के ओ एच का। किसका? के ओ एच। अब देखो के ओ एच का रिएक्शन कराएं, ध्यान दो, अगर के ओ एच एक्वस हो, एक्वस होने जलीय, के ओ एच लिए और इसमें क्या मिला दिए? पानी। K O H plus water, A Q मतलब एक्वस वाटर, इसमें जल मिला दिए तो इसे कहेंगे जलीय के ओ एच। ठीक, अगर एक्वस के ओ एच लोगे तो क्या होगा, यहां से निकलेगा के प्लस और ओ एच माइनस है, इसमें से सी एल निकलेगा, ओ एच जाके वहां बैठ जाएगा। क्या रिएक्शन हो जाएगा? एक दो तीन चार, यहां वाले कार्बन पर ओ एच आके लग जाएगा और यह के और सी एल मिलकर क्या बना देंगे? के सी एल। इसे कहेंगे प्रतिस्थापन अभिक्रिया, रिप्लेसमेंट रिएक्शन। ओ एच माइनस गया और सी एल माइनस को रिप्लेस कर दिया। ठीक, ओ एच माइनस गया और सी एल माइनस को क्या किया? रिप्लेस कर दिया। तो यह रिप्लेसमेंट रिएक्शन हुआ। हाइपर कंजुगेशन के बाद आगे टॉपिक्स आएंगे तो एडिशन रिएक्शन पढ़ाएंगे आपको, एडिशन रिएक्शन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यानी प्रतिस्थापन अभिक्रिया, एलिमिनेशन रिएक्शन और रीअरेंजमेंट, चार तरह के रिएक्शन आपको देखने हैं। ठीक है, अभी हम चलते हैं इस पर। तो यह रिप्लेसमेंट हुआ, प्रतिस्थापन अभिक्रिया हो गई। अंग्रेजी में substitution, S U B S substitution, T U T I O N, substitution reaction. ठीक, तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हुआ। हम तो हाइपर कंजुगेशन देख रहे हैं, यहां कोई मतलब ही नहीं रहा। इसी केओएच को अगर हम जो मीडियम लिए थे क्या एक्वस, यहां ले लें अल्कोहलिक। अल्कोहलिक का मतलब अल्कोहल लीजिए, सॉल्वेंट की तरह काम करेगा, ऐसा मिलाइए केओएच। तब जैसे ही अल्कोहलिक केओएच लेंगे तो यहां हो जाएगा एलिमिनेशन, निराकरण अभिक्रिया। क्या हो जाएगा? निराकरण अभिक्रिया हो जाएगा। यहां से निकलेगा सीएल माइनस। ठीक भाई, कार्बन क्लोरीन में कंपटीशन है तो सीएल माइनस से ना बनेगा कार्बन प्लस। यहां से सीएल निकलेगा, सीएल माइनस, अब बगल वाले से एच, इधर से या इधर से, ठीक भाई, जैसे ही अल्कोहलिक KOH आएगा तो एलिमिनेशन होगा। देखते होगे मोहल्ला टोला में एक आध को रहते हैं, बहुत टेंशन में रहेंगे, और जहां अल्कोहल लेंगे हर समस्या का उनका क्या हो जाता है, निराकरण। तो अल्कोहलिक KOH लेंगे तो एलिमिनेशन होगा। अगर हम यही जलीय KOH ले लें, KOH कैसा जलीय, तो सीधे चुपचाप जाएगा, यहां हटा के Cl की जगह OH बैठ जाएगा। ठीक, एलिमिनेशन देखते हैं। यहां से निकलेगा Cl, अब बगल से H, यहां से H निकालो, देखो क्या होगा, डबल बॉन्ड इधर, अगर H यहां से निकालोगे तो डबल बॉन्ड इधर। वन टू एलिमिनेशन, कौन सा एलिमिनेशन हो रहा है यहां, वन टू, एक कार्बन से Cl निकला तो बगलगीर से दाएं या बाएं, बगलगीर से H निकल रहा है, तो इसे कहेंगे एक संबंध है दो निराकरण अभिक्रिया, वन टू एलिमिनेशन रिएक्शन या बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन बनाए, क्या हो जाएगा ये, इधर से निकला मान लो C H two double bond C H ना, सी एल भाग गया, और single bond C H two single bond C H three, एक कंपाउंड ये बन गया। दूसरा कंपाउंड मान लो सी एल यहां से निकला, एच यहां से निकला, तो क्या हो जाएगा, C H three single bond C H, C L भाग गया, और ये क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड ना जी, सी एक एच निकल गया तो सी एच टू से हो गया क्या, सी एच, और उसके बाद single bond C H three. ठीक, यह दोनों कंपाउंड बन गए। यहां से निकला सी एल, किसको पकड़ेगा जी, के को, तो निकल गया के सी एल बन गया। यहां से या यहां से निकला एच, तो क्या बन जाएगा जी, एच और ओ एच मिलके water minus H two O. ठीक, कौन सी अभिक्रिया है ये, एलिमिनेशन रिएक्शन है। एलिमिनेशन में कौन सा एलिमिनेशन है, बीटा एलिमिनेशन है या वन टू एलिमिनेशन है ना, कौन सा एलिमिनेशन है, बीटा एलिमिनेशन या वन टू एलिमिनेशन। ठीक, दो तरह की एल्कीन बनी, कौन ज्यादा बनेगा जी, पूछो तो जरा hyperconjugation से कुछ कहना चाहता है तुमसे। कितने अल्फा हाइड्रोजन इसके पास है, तीन तीन छह, इसके पास कितने हैं, दो। तो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर किसका ज्यादा बनेगा, इसका, तो यह बनेगा 80% और यह बन रहा है 20। ये परसेंटेज तो हमको याद है इसलिए लिख दे रहे हैं, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग रहेगा। तुम्हें इतना जानना है कौन ज्यादा बनेगा और कौन कम। तो यह ज्यादा बनेगा, क्यों ज्यादा बनेगा, क्योंकि इसका स्टेबिलिटी ज्यादा है, हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर इसके ज्यादा है। ठीक, इसी को सेटजेफ ने रूल में बदल दिया, इसी की जगह सेटजेफ ने रूल बना दिया। क्या कहा? अगर कोई कंपाउंड एलिमिनेशन रिएक्शन दे और दो तरह की एल्कीन बने, दो तरह की एल्कीन बने, तो वह एल्कीन अधिक मात्रा में बनेगी जिसमें एल्किल समूह ज्यादा हो, तथा वह एल्कीन कम मात्रा में बनेगी जिसमें एल्किल समूह कम हो। इसमें केवल एक तरफ एल्किल है, इस डबल बॉन्ड के चारों तरफ नजर दौड़ाओ, चारों तरफ नजर दौड़ाओ, केवल एक एल्किल है और इस डबल बॉन्ड के इधर एक एल्किल है और एक इधर है, तो यह ज्यादा बनेगा। तो यहां हमें सेटजेफ रूल को हमने देखा, hyperconjugation से उसका एक्सप्लेनेशन देखा। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। यहां देखें तुम्हारी खोपड़ी क्या कहती है। ठीक, हमने एग्जाम्पल लिया C single bond C single bond C single bond C single bond O H single bond C single bond C double bond O single bond H. Hydrogen भर दें, C H three C H three और ये क्या कह रहा है एच, ये एच सी एच टू, ठीक हो गया। इसका हमने लिया सांद्र H two S O four, सांद्र H two S O four, heat कर दिया। यहां से निकलेगा ओ एच, अब बगल वाले से एच, यहां से एच निकला तो डबल बॉन्ड इधर, यहां से एच निकला तो डबल बॉन्ड इधर, दोनों तरफ डबल बॉन्ड बन सकता है। यानी यह कंपाउंड निराकरण विक्रिया देगा और दो तरह की एल्कीन बनेगी। A compound gives elimination reaction ना, या अंडरगो एलिमिनेशन रिएक्शन, एलिमिनेशन रिएक्शन में जाए and gives two type of alkene, दो तरह की एल्कीन दे रहा है। चलो लगाते हैं सेटजेफ का नियम और hyperconjugation से काम करते हैं। तो यहां से निकलेगा OH और बगल वाले से क्या निकलेगा H, यहां का H निकाले पहले, चलो तो ये हो जाएगा सी एच थ्री और ये हो जाएगा single bond C single bond C H three, H गया डबल बॉन्ड, क्या हो जाएगा सी एच, ये ओ एच गया, single bond C H two single bond C H O, ठीक हो गया। प्लस अब आते हैं इधर से निकालो तो क्या हो जाएगा C H three single bond C single bond C H three H single bond C H, यहां पे आ गए। अब यहां से निकालो ओ एच और यहां से एच, तो डबल बॉन्ड और ये हो जाएगा सी एच, तो double bond C H single bond C H O, ठीक। चलो इस पर काम करते हैं। कौन मेजर प्रोडक्ट होगा? तो देखो एल्कीन कहां है, ये रही एल्कीन, ठीक।
इसमें एल्कीन कहाँ है? ये रही एल्कीन। HyperConjugation से सवाल करो, या डबल बॉन्ड के इधर कार्बन, डबल बॉन्ड के इधर कार्बन, डबल बॉन्ड के इधर कार्बन, तीन तरफ कार्बन है, तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन और दो अल्फा हाइड्रोजन कितनी? आठ, आठ हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर। इसमें आओ, इस डबल बॉन्ड के इधर चलो, अल्फा कार्बन ये है, एक हाइड्रोजन, ये अल्फा नहीं है, ये हो गया ग्रुप अल्फा बीटा है, बीटा से हमें मतलब नहीं है, है बीटा है। तो इसके हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर कम बन रहे हैं। इधर देखो, तो इसके आठ हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर बने, तो कौन ज्यादा स्टेबल हुआ? हैं? पहला वाला ये, तो ये अधिक बनना चाहिए नहीं, ये अधिक नहीं बनेगा, ये ज्यादा बनेगा, ये होगा ज्यादा और ये होगा कम। ये हवा खाने चले गए कौन? सेटजेफ। यदि कोई यौगिक निराकरण अभिक्रिया दे तथा दो प्रकार की एल्कीन बने तो वह एल्कीन ज्यादा बनती है जिसमें एल्किल समूह अधिक हो। इसमें एल्किल समूह ज्यादा है, इसका हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ज्यादा है, तो इसे ज्यादा बनना चाहिए, लेकिन ये क्या हो रहा है? कम बन रहा है। ज्यादा कौन बन रहा है? ये। जरा और पैनी दृष्टि डालो, अपने दिमाग में खुजली दौड़ाओ, क्या हो रहा है यहाँ देखो तो। Double single double, double single double resonance, यहाँ रेजोनेंस है, यह कंपाउंड रेजोनेंस स्टेबलाइज हो रहा है। और तुम जानते हो resonance is dominating over any other factor, किसी भी फैक्टर पर रेजोनेंस डोमिनेट कर जाएगा, चाहे वो आई प्रभाव हो चाहे वह हाइपर कंजुगेशन हो। क्यों क्यों रेजोनेंस डोमिनेट कर जाएगा? जरा विचार करो तो। देखो रेजोनेंस जो है पाई इलेक्ट्रॉन पे काम करता है, लूज इलेक्ट्रॉन पे, तो फटाक से टूटेगा बॉन्ड। और आई प्रभाव सिग्मा पे काम करता है, इसलिए सिग्मा इलेक्ट्रॉन को ऑपरेट करना कठिन होगा। हाइपर कंजुगेशन में भी क्या था, सिग्मा इलेक्ट्रॉन ही तो टूटता है। हाइपर कंजुगेशन में क्या होता है, सिग्मा बॉन्ड, देखो H single bond C single bond C double bond C, यही ना था, ये यहाँ कूदा, ये तो पाई था, कोई दिक्कत नहीं थी। हाई बॉन्डवा क्या था, सिग्मा था। तो हाइपर कंजुगेशन सिग्मा बॉन्ड पे काम करता है और रेजोनेंस पाई बॉन्ड पे, तो इसलिए क्या हो गया, रेजोनेंस is dominating over. तो यह कंपाउंड रेजोनेंस स्टेबलाइज है, इसलिए अधिक मात्रा में बनेगा। इसके हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ज्यादा हैं, फिर भी यह कम बन रहा है, क्यों? Resonance is dominating over, resonance dominate करता है किसके ऊपर, हाइपर कंजुगेशन के ऊपर। बात समझ में आ गई?
तो एग्जाम्पल ध्यान रखो और देखो कि जो प्रोडक्ट बन रहा है वह कैसा बन रहा है, कहीं रेजोनेंस तो नहीं ना आ गया। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम हाइपर कंजुगेशन से रिलेटेड। हम देखें कार्बोकैटायन की stability C plus, C plus, C plus, C plus, ठीक। इससे एक कार्बन लगा दिया, इससे दो कार्बन लगा दिए और इससे हम तीन कार्बन लगा दिए। हाइड्रोजन भरो, C H three, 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 C H three. इसका देखो एक दो तीन बॉन्ड हो गया और एक प्लस लेके चार, कोटा पूरा। एक दो तीन, एक हाइड्रोजन और मांग रहा है। इसका देखो एक दो बॉन्ड, दो हाइड्रोजन और मांग रहा है और ये तीन मांग रहा है, एक प्लस है तो एक दो तीन, ठीक। मेथिल कार्बोकैटायन, एथिल कार्बोकैटायन, आई बीचवा में प्लस है ना, आइसोप्रोपिल कार्बोकैटायन और टी ब्यूटिल। हाँ देखो मेथिल है वन डिग्री है, टू डिग्री है, थ्री डिग्री, यह ज्यादा स्टेबल है। इसकी व्याख्या हम हाइपर कंजुगेशन से कर सकते हैं। कैसे होगा देखो, यहां लगा दो एच, एक जगह दिखा देते हैं एच। इसको क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन। जैसे जैसे यह डिस्चार्ज होगा वैसे वैसे इसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी ना। तो ये देखो इसे इलेक्ट्रॉन चाहिए, पाई बॉन्ड यहां कूद जाएगा, पाई बॉन्ड कूद जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड, और ये हो जाएगा प्लस, और ये हो जाएगा डिस्चार्ज। आ गया hyper conjugation. No bond resonance, यहां कोई बॉन्ड है नहीं, नो बॉन्ड रेजोनेंस कोई क्या कहते हैं, हाइपर कंजुगेशन। तो इसके हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर कितने बनेंगे, इस कार्बन पे, अब इसको मिटा दें, इस कार्बन पे प्लस है एक दो तीन, अल्फा हाइड्रोजन तीन, अल्फा हाइड्रोजन तीन, अल्फा हाइड्रोजन तीन, तो नौ alpha hydrogen, nine hyper conjugative structure. इसमें कितने हैं, तीन तीन छह छह हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर। इसमें प्लस है कितना हो गया तीन, इसमें alpha hydrogen zero, alpha hydrogen zero, इसमें अल्फा हाइड्रोजन तीन, इसमें अल्फा हाइड्रोजन छह, इसमें अल्फा हाइड्रोजन नाइन, अल्फा हाइड्रोजन कितना हो गया नौ। तो three degree carbocation is more stable than two degree than one degree. कारण हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ज्यादा होंगे तो स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। Hyper conjugative structure alpha hydrogen पर डिपेंड करते हैं। तो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल है टू डिग्री से, टू डिग्री ज्यादा स्टेबल है वन डिग्री से, और वन डिग्री ज्यादा स्टेबल है मेथिल से। उसके पीछे का कारण रहा हाइपर कंजुगेशन। प्लस आई प्रभाव से भी तुम किए थे, पीछे के वीडियोस में है, ठीक है।
तो हाइपर कंजुगेशन पर हमने काम किया। हाइपर कंजुगेशन के आधार पर हमने बताया कि कौन सी एल्कीन ज्यादा स्टेबल होगी, ठीक, कौन सा एल्कीन अधिक स्टेबल होगा, कौन एल्कीन कम स्टेबल होगा, ठीक। उसके बाद हमने देखा कि डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल में कि कौन सा ज्यादा प्रोडक्ट बनेगा। यहीं पर हम आ गए सेटजेफ का नियम लेकर कि अगर कोई कंपाउंड एलिमिनेशन रिएक्शन दे और दो तरह की एल्कीन बने तो वह एल्कीन ज्यादा बनेगी जिसमें एल्किल समूह ज्यादा हो, ठीक। उसके बाद हमने देखा कि कहीं रेजोनेंस आ गया, हाइपर कंजुगेशन भी हो गया, तो कौन जीतेगा? Resonance. Resonance is dominating over any other factor, ठीक। तो ये रेजोनेंस पर रहा। अगला वीडियो हमारा आएगा, अब हम देखेंगे स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक है, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इन दोनों को जरा देख लें तब आगे बढ़ते हैं, ठीक है।